हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? फ्रेंड्स, मेरे चैनल पे आप सबका स्वागत है। अगर आपने अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर व कमेंट करें और मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे इसके लिए बेल आइकॉन पे जरूर क्लिक करें। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे नवरात्रों के लिए खास sabudana vada. Sabudana vada कैसे बनाते हैं वो रेसिपी मैंने एक चैनल पे पहले भी डाली हुई है। वो वड़े हमने तवे पे बनाए, तो इस बार मैंने वीडियो वड़े में क्या अलग किया है उसके लिए आप मेरी वीडियो अंत तक देखिएगा और वो वीडियो भी देखिएगा। आप दोनों तरह से वड़े बना के देखिए, आपको कौन से वड़े अच्छे लगे और मुझे कमेंट करके बताइए। तो आइए फ्रेंड्स, हम इस तरह के टेस्टी और हेल्दी साबूदाने वड़े बनाना शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम यहाँ आधा कप साबूदाना लेंगे और साबूदाने को एक बाउल में डाल करके अच्छे से 4-5 घंटे के लिए पानी में अच्छे से 2-3 बार धो करके और भिगो के रखेंगे। तो ये देखिए,
ये साबूदाना देखिए मैंने भिगो के तैयार कर लिया है और देखिए कितना अच्छे से हमारा साबूदाना भीग के तैयार है।
थोड़ा पानी डालते हुए साबूदाना 3-4 बार में थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए आप साबूदाना भिगोएं। साबूदाना कैसे भिगोते हैं ये वीडियो मैंने चैनल पे डाली हुई है, आप उस तरह से भी भिगो सकते हैं या फिर आप एक बार में साबूदाना को धो के और अच्छे से ऊपर तक पानी भर के और रख दीजिए। तो उसमें क्या होगा कि जो नीचे पानी है साबूदाने में ये हमें निकालना होगा, क्योंकि इतना सारा पानी जो है वो हमारे साबूदाने वड़े में नहीं जाएगा। तो हम साबूदाने को इस तरह से अच्छे से निचोड़ के और सारा बाहर निकाल लेंगे। अब हम यहाँ ले लेंगे 4 आलू उबले हुए और छील के हमने तैयार कर लिए हैं। आलू अगर छोटे हो तो आप 4 ले लें और मीडियम या बड़े हो तो 2 आलू बहुत है। तो हम आलू को इस तरह से अच्छे से हाथ से फोड़ देंगे। तो अब हम इसमें डालेंगे मसाले। तो ये देखिए, आधा छोटी चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे और व्रत वाला सेंधा नमक डालेंगे स्वाद अनुसार, स्वाद अनुसार लाल मिर्ची का पाउडर डालेंगे और आधा छोटी चम्मच जीरा पाउडर, 1 छोटी चम्मच नींबू का रस, 1 हरी मिर्ची जिसे हम बारीक काट के ले लेंगे, लगभग 1/4 कप पुदीना ले लेंगे। और पुदीने को हमने अच्छे से धो लिया है और धोने के बाद में पुदीने को इस तरह से हाथ में लेंगे और बारीक बारीक काट करके हम इसमें मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स, कई बार जैसे धनिया नहीं होता है तो आप पुदीना डाल करके sabudana vada बना के देखिए, बहुत ही टेस्टी बनता है। कुछ अलग ही टेस्ट आता है जब हम पुदीना डाल करके वड़ा बनाते हैं। तो आप इसमें धनिया भी डाल सकते हैं, पुदीना भी डाल सकते हैं या फिर आप दोनों चीजें डाल सकते हैं। जैसे हमने थोड़ा धनिया डाला थोड़ा पुदीना डाला, तो इस तरह से आप धनिया पुदीना भी साथ में डाल सकते हैं। अब देखिए, सारी सामग्री हमने वड़े के लिए इसमें डाल दी है। अब हम इसे थोड़ी देर के लिए उठा करके और साइड में रख देंगे।
और 1/4 कप हम मूंगफली ले लेंगे। इन्हें हम एक पैन में डाल करके और थोड़ा सा रोस्ट करेंगे। इस तरह से हिलाते हुए मूंगफली को हम हल्का सा कलर चेंज होने तक भून लेंगे। और भूनने के बाद में फ्रेंड्स आप चाहें तो मूंगफली को ठंडी करके छिलका उतार के आप साबूदाने वड़े में डाल सकते हैं, या आप चाहे तो छिलके के सहित भी डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इन्हें छिलके के सहित ही डालूंगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी मूंगफली रोस्ट हो गई है, कलर चेंज हो गया है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इन्हें थोड़ा ठंडा करके दरदरा पीस लेंगे।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, मूंगफली को हमने ठंडा करके दरदरा पीस लिया है। इतना दरदरा किया है कि छोटे छोटे टुकड़े भी दिख रहे हैं। और अब इस मूंगफली के पाउडर को हम आलू के मसाले में डाल लेंगे और अब अच्छे से हाथ से मिक्स कर लेंगे और साबूदाने का डो तैयार कर लेंगे। अब 1 टेबलस्पून तेल डालेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये वड़ा बनाने के लिए डो तैयार हो गया है। थोड़ा तेल साइड में डालेंगे और हाथ पे अच्छे से तेल लगाते हुए और हम वड़े बना करके और तैयार करेंगे।
चाहे तो आप ऐसे ही रख सकते हैं, या फिर आप जैसे मेदू वड़ा बनाते हैं ना, उस तरह से हम साबूदाने वड़े में इस तरह से छेद कर देंगे। तो ये हमारा मेदू वड़े जैसा एकदम साबूदाने का वड़ा व्रत के लिए बनके तैयार हो गया है। इस तरह से अच्छे से हम सारे वड़े बना के और तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सारे वड़े हमने बना करके तैयार कर लिए हैं और तेल भी हम गर्म होने के लिए रख लेंगे।
थोड़ा सा टुकड़ा डाल के और तेल को चेक करेंगे कि तेल हमें फुल गर्म चाहिए। जैसे ही हम डालें वैसे ही हमारा टुकड़ा ऊपर आना चाहिए। तेल अभी थोड़ा सा और गर्म होने देते हैं। तेल हमारा गर्म हो गया है और अब हम पहले एक वड़ा डाल के चेक करेंगे कि हमारा वड़ा फूल तो नहीं रहा है ना। तो ये देखिए हमारा वड़ा बिल्कुल भी नहीं फूला है। अब हम इसी तरह से बाकी के वड़े डाल देंगे। एक बार में कढ़ाई में जितने आएंगे उतने डाल लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, जैसे जो हमने सबसे पहले वड़ा डाला था वो हमारा सिक गया है। इनको थोड़ा सा और सिकने देंगे, फिर पलटेंगे, क्योंकि अगर आप कच्चा पलट देंगे ना तो फट जाएगा। और तेल आपको फुल गरम रखना है। कम तेल जब भी गरम होगा ना तो भी आपके वड़े फट जाएंगे और अंदर तेल भर जाएगा हमारे वड़े में। तो तेल हमें इनके लिए फुल गरम चाहिए होता है। इस तरह से पलट देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारे वड़े दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं और अब हम इन्हें सावधानी से इस तरह से तेल झाड़ते हुए अच्छे से निकाल लेंगे। इन्हें हम टिश्यू पेपर पे निकालेंगे ताकि जो थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा तेल होगा वो टिश्यू पेपर सोख। इसी तरह से हम एक एक डालते हुए तेल को हमें फुल गर्म रखना है। अगर आपका तेल ठंडा हो जाए तो आप 1 मिनट के लिए रुक जाए, फिर वड़े डालें, पर तेल को अच्छा गर्म रखना है। अब जैसे तेल हमारा थोड़ा ठंडा हो गया था, हमने 1 मिनट के लिए गर्म किया और हम फिर इसमें वड़े डालेंगे।
इसी तरह से हम सारे वड़े फ्राई करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारे sabudana vada बनकर के तैयार हो गया है नवरात्रों के लिए, किसी भी व्रत के लिए, चाहे आप जन्माष्टमी पे बनाइए, शिवरात्रि पे बनाइए। और ये देखिए फ्रेंड्स, कितने अच्छे एकदम कुरकुरे और गर्मा गर्म हमारे साबूदाने वड़े बनकर के और तैयार हुए हैं। तो फ्रेंड्स, आप मेरी वीडियो देखते हुए ये sabudana vada बनाइए, खाइए। Thank you for watching.